Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय दिल्ली सरकार, दिनांक 6 सितंबर 2021, हिंदी कार्यपत्रिका क्रम संख्या 63 कक्षा एक के लिए। यहाँ सभी विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, आज हम अक्षरों को क्रम में लिखना सीखेंगे। तो कैसे हम उसको क्रम में लिखेंगे? अक्षरों के इस क्रम को वर्णमाला कहते हैं। तो जब हम अक्षरों को क्रम में लिखते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? वर्णमाला। चित्रों की सहायता से वर्णमाला के क्रम को पूरा कीजिए। अब ये हमें चित्र दिए गए हैं और हमें इनकी मदद से क्या करना है, अपनी इनको वर्णमाला को जो है पूरा करना है। तो हमें जो चित्र दिए गए हैं उसके हिसाब से देखते हैं। क, क के बाद क्या आना चाहिए? तो देखो चित्र में ये क्या दिया हुआ है, ये है खरगोश। खरगोश का पहला अक्षर क्या है? ख। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ख। उसके बाद ग, ग के बाद ये चित्र क्या है? घर। तो घर का पहला अक्षर क्या होता है? घ। तो यहाँ पे आ जाएगा घ। और फिर है ड़, क ख ग घ ड़। ये क्या है? चप्पल। चप्पल किससे शुरू होती है? च से। तो यहाँ लिखेंगे च। फिर छ। फिर ये क्या है? जहाज। जहाज किससे शुरू होता है? ज से। तो यहाँ लिखेंगे ज। फिर ये झ य। फिर ये क्या है? टमाटर। टमाटर ट, ट से शुरू होता है। फिर ट के बाद आता है ठ, ठ के बाद ड, ड के बाद ये क्या है? ये देखो चाय का ढक्कन है, तो ये क्या हो गया? ढक्कन। तो ट ठ ड ढ, ढ के नीचे नीचे एक डॉट आ जाएगा और ये अण। फिर ये क्या है? ये त है, थ है, द है और फिर ये क्या है? धनुष। धनुष किससे शुरू होता है? ध से। और ये क्या है? नल। तो नल किससे होता है? न से। तो त थ द ध न। फिर ये है प। प के बाद क्या आएगा? चित्र में देखते हैं क्या दिया हुआ है? फल। फल होता है शुरू फ से, तो यहाँ आ गया फ। फ के बाद ब, ब के बाद भ, भ के बाद फिर चित्र देखते हैं किसका दिया है? मछली का। तो मछली का पहला अक्षर क्या होता है? म। फिर उसके बाद य र, र के बाद चित्र देखते हैं तो ये लट्टू है, तो लट्टू का पहला अक्षर क्या होता है? ल। फिर ल के बाद ये क्या है? ये हमारे पास व है, तो इसका पहला अक्षर होता है व। य र ल व श।
उसके बाद श, ये पे, ये वाला श, उसके बाद क्या आता है हमारे पास? य र ल व श श स। स से ये चित्र देखते हैं फिर से, ये क्या दिया हुआ है? सपेरा, तो वो क्या होता है? स। उसके बाद फिर हम चित्र देखेंगे तो चित्र में ये क्या दिया हुआ है हमें? तो य र ल व श श स हल, ह, ये क्या है? हल। हल किससे शुरू होता है? ह से। तो उसके बाद अक्षर त्र ज्ञ। तो हम एक बार सारे के सारे क से लेकर ज्ञ तक हम अपनी वर्णमाला पढ़ते हैं। क ख ग घ ड़, च छ ज झ ण, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म, य र ल व श श स ह क्ष त्र ज्ञ। तो सभी बच्चे वीडियो के साथ साथ ये सारी वर्णमाला बोलकर देखेंगे और इसे याद करने की कोशिश करेंगे। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। बच्चों, अब हम दो और तीन अक्षर के शब्दों को चित्रों की सहायता से पढ़ने का प्रयास करते हैं। अब हम दो और तीन अक्षरों के शब्दों को इन चित्रों की मदद से पढ़ेंगे। ये क्या दिए हुए हैं? फ ल फल। ये क्या है? घ र घर। ये क्या है? र थ रथ। ये क्या है? भ व न भवन। ये क्या है? कमल कमल। ये क्या है? सड़क सड़क। अब आप बातचीत करते हैं। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। ये एक चित्र दिया है, इसको बहुत ध्यान से देखेंगे सभी बच्चे। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे दोनों बच्चे क्या बातें कर रहे होंगे? आपको ये देखना है कि ये दोनों क्या बात कर रहे हैं। आप सब अपना अपना अनुमान लगाएँगे। अनुमान लगाकर उनके संवाद बातचीत को ज़ोर ज़ोर से बोलिए और अपने अध्यापक और अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो आप सब ये आपका होमवर्क लगा लीजिए इसको, या फिर ये आपको अपने मम्मी पापा की मदद से कि ये बच्चे आपस में आपको क्या लगता है क्या बातें कर रहे हैं, आज जो भी ये बातें कर रहे होंगे आपको वो ज़ोर ज़ोर से अपने मम्मी पापा के सामने बोलनी है और ऑडियो रिकॉर्ड करके आप व्हाट्सएप पे अपने टीचर्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि बच्चे के साथ शब्द अंताक्षरी खेलें। आप बच्चों के साथ शब्द अंताक्षरी खेल सकते हैं। जैसे अभिभावक ने एक शब्द दिया हत, अब बच्चे को त से शुरू होने वाला कोई शब्द जैसे ताला और उसके बाद ल से एक शब्द बोलना है जैसे लड़का।
आप बच्चों को शब्द अंताक्षरी दे सकते हैं। इसमें क्या होगा, जैसे मान लो आपने एक बच्चे को एक शब्द दिया खत, खत किस पे ख़त्म हो रहा है? त पे। अब बच्चे त से शुरू होने वाला कोई भी शब्द बोलेंगे, जैसे उसने बोला ताला, अब वो ल पे ख़त्म हुआ, अब ल से शुरू होने वाला जैसे उसने कोई शब्द बोल दिया लड़का, अब क पे फिर ख़त्म हुआ लड़का, तो अब क से शुरू होने वाला कोई भी शब्द जो है बच्चा बोल सकता है। तो खेल खेल में बच्चा शब्द बनाना भी सीख जाएगा और उसकी बोलने की क्षमता भी विकसित होगी। और इसके साथ साथ कोविड नाइन्टीन के दौरान जो मैसेज रहेगा कि अपने हाथों को साबुन में पानी से नियमित रूप से धोएं। आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।